Hello everyone, welcome back to your own channel Treasure of Knowledge. Students, आज इस वीडियो में आपको हमारी कक्षा बारहवीं के हिंदी के पेपर के महत्वपूर्ण प्रश्न प्रोवाइड कराने वाला हूं। तो जानने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, वीडियो को बीच में बिल्कुल भी स्किप नहीं कीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो स्टूडेंट देख लीजिए, ये पेपर आपके सामने यहाँ पर नजर आ रहा है, ये हमारी कक्षा बारहवीं का हिंदी का पेपर है और इसमें से आपके जो क्वेश्चन आने वाले हैं लगभग तीस से लेकर चालीस परसेंट प्रश्न आपके इस पेपर से पूछे जाने हैं। जो स्टूडेंट्स, कल आपका जो पेपर होने वाला है उस पेपर में लगभग थर्टी से लेकर फोर्टी परसेंट प्रश्न आपके इसी पेपर में से पूछे जाएंगे, जो मैं प्रश्न आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं, तो वीडियो में बने रहिएगा। देख लीजिए, ये जो आपके क्वेश्चन है, ये सारे क्वेश्चन आप यहाँ पे पढ़ लीजिए और ये वही पेपर है जो कि बोर्ड की तरफ से जारी किया गया था, मतलब कि ये मॉडल पेपर है। जी स्टूडेंट, मैं आपको किसी तरह से गुमराह नहीं कर रहा हूँ, मैं आपको क्लियर कर दे रहा हूँ। ये जो पेपर आपको यहाँ पर नजर आ रहा है ये रियल पेपर नहीं है, ये बोर्ड के द्वारा जारी किया गया मॉडल पेपर है और इसमें से लगभग आपके थर्टी से लेकर फोर्टी परसेंट क्वेश्चन आपके कल होने वाले पेपर में पूछे जाएंगे। अब मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैंने रिसर्च किया हुआ है। कल आपका जो इसका इंग्लिश का पेपर हुआ था, इससे पहले आपका जो इंग्लिश का पेपर हुआ था, इंग्लिश के पेपर का जब मैंने चेक करके देखा, मिलान करके देखा, तो इंग्लिश के पेपर में लगभग तीस नंबर के, मतलब कि लगभग थर्टी नंबर के आपके क्वेश्चंस मॉडल पेपर से आए थे। तो एक एवरेज मान सकते हैं कि थर्टी फाइव से लेकर फोर्टी परसेंट के आसपास आपके क्वेश्चंस मॉडल पेपर से लिए गए थे इंग्लिश के पेपर में। जी हाँ स्टूडेंट्स, आप भी खुद मैच कर सकते हैं। तो इस वजह से मैं कह रहा हूं कि आपका जो मॉडल पेपर है बोर्ड की तरफ से जारी किया गया है हिंदी का, इसमें से भी लगभग आपके थर्टी फाइव या फोर्टी परसेंट क्वेश्चंस आपके पूछे जाने हैं। तो अब यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पे वन बाय वन सारी क्वेश्चन आपको बताता जा रहा हूँ। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर आपके पास ये मॉडल पेपर होगा, नहीं होगा तो मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। तो देखिए, भक्तिन सेवक धर्म में स्पर्धा करती थी, तो ये सारी क्वेश्चन यहाँ पे देख लीजिए। चौके के गीले होने का भावार्थ है, सिल्वर वेडिंग से अभिप्राय। तो ये जितने भी क्वेश्चन है फटाफट सारे क्वेश्चन के आप स्क्रीनशॉट लेते जाइएगा, सबके स्क्रीनशॉट लेते जाइएगा अगर आपके पास पेपर नहीं है तो, ठीक है। पीडीएफ भी मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। रिक्त स्थानों की पूर्ति करिए। और मैं लास्ट में आपको बताऊं, कुछ क्वेश्चन मैं आपको अलग से भी बताने वाला हूं, इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। वीडियो को बीच में बिल्कुल भी स्किप नहीं कीजिएगा, क्योंकि लास्ट में कुछ अलग से क्वेश्चन भी मैं आपको बताऊंगा जो कि आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट होंगे, जो आपके परीक्षा में आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है। तो देख लीजिए, ये आपके रिक्त स्थानों की पूर्ति करिए। तो ये सारी क्वेश्चन को आप अच्छे तरीके से कवर कर लीजिए। आपके पास अभी टाइम है, कल तक का आपके पास टाइम है, तो आज रात है आपके पास, तो इसमें आप मेहनत कर लीजिए, इनको अच्छे तरीके से आप लर्न कर लीजिए, ठीक है। सही जोड़ियाँ बनाइए, तो ये सही जोड़ी आपके सामने, इसका भी स्क्रीनशॉट लेना चाहे तो आप ले सकते हैं। इसके बाद हम बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ, जो कि आपका निम्न प्रश्नों के उत्तर एक वाक्य में लिखिए। अब एक चीज
दोस्तों, मुझे पता है आप सब परेशान हो, सीबीएसई ने पैटर्न बदल दिया है हमारा, बट टेंशन मत लीजिए। मज़े की बात यह है कि पूरा पैटर्न ऑब्जेक्टिव हो गया, इसलिए हमें करनी है सिर्फ और सिर्फ मॉक टेस्ट की प्रैक्टिस। तो ये एक ऐप है फिलो, चलो पहले डाउनलोड करो। अब आपको इस प्रैक्टिस सेक्शन में जाना है और सारे सब्जेक्ट्स के क्लास ट्वेल्थ और क्लास टेंथ दोनों ही के स्टूडेंट्स के लिए ये एक बनी हुई है, पूरे एग्जाम एनवायरनमेंट की फीलिंग के साथ। इस मॉक पेपर में टाइमर भी लगा हुआ है, तो आपको टेस्ट के एंड पर पता चल जाएगा कि कौन सा सवाल आपने सही किया और कौन सा गलत। हर टेस्ट की अपनी रिपोर्ट जनरेट होती है। दूसरी और ज्यादा इंपॉर्टेंट बात, जिस भी क्वेश्चन में आपको प्रॉब्लम हुई उसे इमीडिएटली आप इस ऐप पर एक्सपर्ट ट्यूटर से पूछ सकते हो और 60 सेकंड्स के अंदर एक ट्यूटर आपके साथ लाइव कनेक्ट हो जाएगा और आप अपना कंसेप्ट क्लियर कर लो। अभी इंस्टॉल करो और इस बार बोर्ड में आप हंड्रेड परसेंट स्कोर टारगेट करोगे।
एक चीज़ मैं आपको पहले ही क्लियर कर दूं, जो स्टूडेंट जिन्होंने साल भर स्टडी नहीं करी है, साल भर जिन्होंने कुछ भी नहीं पढ़ा है और उन्होंने कोई भी पेपर नहीं दिए, मतलब जिन्होंने ना तो टर्मिनल दिए, ना हाफ ईयरली दिए, ना प्री बोर्ड दिए, तो वो अब परीक्षा का पैटर्न को देख लीजिए, आपका जो पेपर होने वाला है उसका पैटर्न भी देख लें, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स के कमेंट्स आ रहे थे कि आप बता दीजिए, ब्लू को एक्सप्लेन करा दीजिए, या पेपर किस टाइप से आने वाला है, पेपर का लेवल कैसा रहेगा। तो वो मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ, आपका पेपर ईजी आ रहा है, ज़्यादा टफ नहीं आ रहा है। बस ये है कि इतना भी ईजी नहीं है कि आप बिना पढ़े उसको दे पाएँ, इसलिए आपको थोड़ा बहुत तो पढ़ना होगा, आपको कुछ ना कुछ तो आपको पढ़ना होगा, जिससे कि आप पासिंग मार्क्स ला पाएँ या अच्छा स्कोर कर पाएँ। और जो पहले से पढ़ रहे हैं तो बस उनको अपना रिवीजन करना है, ठीक है। तो देखो भाई, आपका जो पेपर आएगा उसमें देखिए आपका जो क्वेश्चन फर्स्ट आएगा, सही विकल्प चुनकर लिखना है, ठीक है। तो ये आपके छः नंबर के आएंगे, ठीक है, छः नंबर के सही विकल्प आएंगे, इस टाइप से आपके क्वेश्चन आने वाले हैं। और ये जो क्वेश्चन यहाँ पर बताया जा रहा है इनको तो आप अच्छे तरीके से लर्न कर लो, पढ़ लो, ठीक है। ये छः नंबर के आएंगे, ठीक है। इसके बाद आपका सेकंड क्वेश्चन आने वाला है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए, उचित शब्दों में लिख कर दो, ठीक है। ये सात नंबर के क्वेश्चन आने वाला है आपका, ठीक। कितने नंबर का? सात नंबर का। तो ये आपको फिलअप्स दिए जाएंगे, fill the fill in the blanks दिए जाएंगे, तो इनको आपको करेक्ट आंसर फिल कर देना है, ठीक है। इसके बाद आपका जो थर्ड नंबर क्वेश्चन आने वाला है वो है सही जोड़ियों का मिलान करना है, तो ये भी आपका छः नंबर का आएगा, ठीक है। मतलब आपकी जो एक्सरसाइज आएगी वो थर्टी टू मार्क्स की आएगी, मतलब कि एमसीक्यूज आएंगे, ठीक है। तो ये सही जोड़ियों का आपको मिलान कर देना है। इसके बाद आपका आएगा क्वेश्चन, निम्न प्रश्नों के उत्तर एक वाक्य में लिखिए। तो एक वाक्य में आपको वन वर्ड में आपको इनके उत्तर दे देना है, जो कि आपका सात नंबर का क्वेश्चन आएगा, ठीक है। तो ये आपका सात नंबर का क्वेश्चन हो गया। इसके बाद आपका क्वेश्चन आएगा फाइव नंबर का, फिफ्थ नंबर का, सत्य असत्य वाक्यों का चयन कीजिए। तो आपको सत्य असत्य बता देना है। तो यहाँ पर जो भी क्वेश्चन आपको बताया जा रहे हैं इन सबका स्क्रीनशॉट लेते जाइएगा, ठीक है। ये आपका सत्य असत्य होगा। इसके बाद आपके जो है क्वेश्चन वो शुरू होंगे, वो दो दो नंबर के होंगे, ठीक है। बिल्कुल आपका जो पेपर कल आने वाला है इसी तरह से आएगा, पेपर का पैटर्न बिल्कुल यही रहेगा, ठीक है। यही आपके पेपर का लेवल रहेगा, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखिए, इसमें मैं आपको बता दे रहा हूँ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन से, इसमें से भी मैं आपको क्लियर कर देता हूँ सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जिनके आने के चांसेस है। भक्तिन अपना वास्तविक नाम लोगों से क्यों छुपाती थी, ठीक है। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें एक बढ़ सकता है कि भक्तिन का नाम क्या था और भक्तिन अपना वास्तविक नाम लोगों से क्यों छुपाती थी। तो ये दो तरह से पूछा जा सकता है, मतलब कि दोनों को जोड़ करके पूछा जा सकता है कि भक्तिन का वास्तविक नाम क्या था या भक्तिन का नाम क्या था और भक्तिन अपना वास्तविक नाम लोगों से क्यों छुपाती थी। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, इसको तो आप बहुत अच्छे तरीके से लिख लिख के देख लो, अभी आपके पास टाइम है, ठीक है। इसके बाद देखिए परचेजिंग पाव से क्या भी पाए, इसको तो आप कर लीजिए, लिख के देख लीजिएगा। बच्चे किस बात की आशा में नीड़ों से झाँक रहे हैं या रचना के संदर्भ में अंधड़ और बीज क्या है, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एट है, ठीक है। मैं ज़्यादा पढ़ के नहीं बता रहा हूँ क्योंकि टाइम ज़्यादा लग जाएगा, ठीक है। जितने भी क्वेश्चन है अब जिसमें जो मोस्ट ज़्यादा इंपॉर्टेंट लग रहा है वो मैं आपको बताऊँ। कहानी व उपन्यास में कोई दो अंतर, इन दोनों में से पक्का एक क्वेश्चन आने वाला है, ठीक है। नाटक में एकांकी में में कोई दो अंतर लिखी है, तो नाटक में एकांकी में कोई दो अंतर लिखना है या फिर कहानी व उपन्यास में कोई दो अंतर लिखना है, इसमें से बिल्कुल पक्का एक क्वेश्चन आपके आने के चांसेस हैं कल जो आपका पेपर होने वाला है, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, संचारी भाव, इनको भी आप कर लीजिएगा, और जूझ कहानी ये भी आप कर लीजिएगा, जो क्वेश्चन आपको यहाँ पर दिख रहे हैं। इसके बाद फीचर लेखन से क्या आशय है और बिंब क्या है, तो ये वाला क्वेश्चन मोस्ट ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है। इसके बाद देखिए छायावाद की दो प्रवृत्तियां लिखना है। तो ये जितने भी क्वेश्चन आपको यहाँ पर बताया जा रहा है इन सबको आप कवर कर लीजिए। अभी आपके पास टाइम है, आंसर आपके पास होगा, सॉल्यूशन आपके पास होगा, तो सॉल्यूशन मैं प्रोवाइड नहीं करा रहा हूँ क्योंकि हिंदी है, इसका सॉल्यूशन आपके पास खुद ऑलरेडी अवेलेबल होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देख लीजिए, इसके बाद IT ने आधुनिक भारत इस शीर्षक पर एक अनुच्छेद लिखिए, ठीक है। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर देखिए यहाँ से यहाँ आ जाते हैं, ठीक है। ये मैं आपको आगे बढ़ता हूँ, ये इसके बारे में आपको बताएं, उत्तर पुस्तिका के पुनर्मूल्यांकन हेतु सचिव माध्यमिक शिक्षा मंडल भोपाल आवेदन पत्र, ये तो आपको करना है, ठीक है, लेटर में। इसके बाद देखिए अपने मित्र को हायर सेकेंडरी कक्षा बारहवीं परीक्षा में प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण होने पर बधाई पत्र देना है। अब इसमें दो और मैं अलग से आपको आवेदन पत्र बता दे रहा हूँ। तो एक तो आपको करना है ध्वनि विस्तारक बंद पत्र, ध्वनि विस्तारक यंत्र पर प्रतिबंध लगाने के लिए आपको एक पत्र लिखना है, ठीक है। ये हम हिंदी की बात कर रहे हैं, तो कौन सा वाला करना है बच्चों, ये एक सुन लीजिए अच्छे तरीके से, ध्वनि विस्तारक विस्तारक यंत्र, ठीक है। तो परीक्षा के दौरान ध्वनि विस्तारक यंत्र पर प्रतिबंध लगवाने के लिए आपको एक पत्र लिखना है, ठीक है। तो इसको आप अच्छे तरीके से कर लो। और सेकंड है, आपको सचिव माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल को द्वितीय अंक सूची बुलवाने के लिए आपको एक पत्र लिखना है, ठीक है। मतलब कि आपकी जो अंक सूची है वो अंक सूची गुम हो गई है, खो गई है, तो आपको माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल के सचिव को द्वितीय अंक सूची की प्रतिलिपि बुलवाने के लिए आपको एक पत्र लिखना है। तो ये भी आप अच्छे तरीके से लर्न कर लीजिएगा, ठीक है बच्चों। जो भी क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके बाद ये जो क्वेश्चन यहाँ पर दिए गए हैं इनमें से तो आपको इन सभी को आपको पढ़ लेना है, इन सभी को आपको लर्न कर लेना है, ठीक है। इसके बाद कुछ क्वेश्चन मैंने और अलग से निकाले हुए हैं, तो वो क्वेश्चन आप नोट करना चाहें तो आप नोट कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम, ठीक है। वीडियो थोड़ा सा लंबा ज़रूर खींचेगा लेकिन वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो आप कर लीजिए, ठीक है। भक्तिन के स्वभाव की दो विशेषताएं लिखिए, तो आपको भक्तिन के स्वभाव की दो विशेषताएं लिखना है, ये क्वेश्चन आपका बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। और इसके बाद देखिए कहानी व उपन्यास में कोई दो अंतर लिखिए, तो इसको तो आप अच्छे तरीके से कर लीजिएगा, ठीक है। और ये मैंने आपको अभी बता दिया, नाटक एकांकी में कोई दो अंतर लिखिए, ठीक है। तो इस तरह से मैंने आपको जो क्वेश्चन बताए इनमें से मैं कह रहा हूँ कि आपके थर्टी से लेकर फोर्टी, ठीक है, थर्टी से लेकर फोर्टी परसेंट क्वेश्चंस आपके इसमें से ही पूछे जाने के चांसेस हैं, ठीक है। लेकिन इसके अलावा आपका जो क्वेश्चन बैंक है बोर्ड की तरफ से जो प्रश्न बैंक जारी किया गया है आप उसको पढ़िए, ठीक है। प्रश्न बैंक जो जारी किया गया है बोर्ड की तरफ से आप उसको पढ़ लीजिए, उसको देख लीजिए। इसके बाद गवर्नमेंट का जो टर्मिनल और हाफ ईयरली के जो पेपर आए थे, मतलब कि त्रैमासिक परीक्षा और अर्धवार्षिक परीक्षा के जो पेपर हुए थे गवर्नमेंट स्कूल के, तो उनको आप एक बार सोल्व कर लीजिए। और ये जो मॉडल पेपर है जो कि बोर्ड की तरफ से जारी किया गया था इसको कवर कर लीजिए, ठीक है। इसके अलावा मैंने आपको बता दिया है कि आपके पास प्रश्न बैंक है कि प्रश्न बैंक को पढ़ लीजिए, ठीक है। इसके अलावा किसी भी तरह के फेक पेपर पर आप ध्यान नहीं दीजिए, क्योंकि मैं सारी चीज़ें आपको पहले स्पष्ट कर देता हूँ, किसी भी तरह से मैं आपको गुमराह नहीं करता हूँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा पेपर को वायरल किया जाता है और दावे किए जाते हैं कि यही पेपर आने वाला है, लेकिन मैं आपको ऐसे कोई दावे नहीं करता हूँ, इसमें भी मैं आपको दावे नहीं कर रहा हूँ जिससे कि आप इसके ऊपर पूरी तरह से डिपेंड हो जाए, निर्भर हो जाए, ऐसा कुछ भी नहीं है। आपको अपनी स्टडी कंटिन्यू करते रहना है, आपकी जो तैयारी चल रही है वो तैयारी करिए, सिर्फ इसको आप महत्वपूर्ण मानिए, एज अ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पेपर मान सकते हैं। लेकिन मैं ये दावा नहीं कर रहा था कि इसमें से हंड्रेड परसेंट आएगा। मैंने क्लियर कर दिया है भाई कि फोर्टी मतलब वो भी थर्टी से लेकर फोर्टी परसेंट, ठीक है, थर्टी से लेकर फोर्टी परसेंट आने के चांसेस हैं इसमें से, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं आपको बहुत कुछ समझ में आया होगा और आपको समझ में आ गया होगा कि अब इसमें से जो इंग्लिश में से पेपर में आपके लगभग थर्टी नंबर के क्वेश्चन आए थे, तो इसमें से भी आपके तीस से पैंतीस नंबर के क्वेश्चन इस मॉडल पेपर में से पूछे जाएंगे। तो फिलहाल इस वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thanks for watching.